नमस्ते बच्चों एक बड़ फिर से आपका स्वागत है हिंदी ओन्लाइन क्लासेज में मैं गिताईजली शर्मा आपकी हिंदी टीचर चलिए बच्चों आज पार्ट सांट के सेशन 3 में हम कर रहे हैं पार्ट से संबंधित शब्दार्थ और अन्मिय अभ्यास कारें आशा क पर है पंखुडियां नमबर दो पर है महक महक मतलब सुगंध पंखुडियां याने फूलों की पत्तियां और गुलकंद गुलकंद जो गुलाब की पत्तियों से बंता है शब्दार्थ पंखुडियां पंखुडियां का अर्थ होता है फूल की पत्तियां पंखुडियां क में हमें पाठ में से चुनकर सही उत्तर लिखने हैं, पहला है माली ने गमला तयार करने के लिए उसमें डैश, डैश और डैश डाली, तीन चीजों के नाम लिखने हैं, माली ने गमला तयार करने के लिए उसमें मिट्टी, खाद और रेद डाली, अगला है, किकी रोज सुभ पौधों को डैश देती थी क्या देती थी किकी रोज सुब पौधों को क्या देती थी बच्चों पानी देती थी खालिस्थान में पानी आएगा गुलाब के फूल की डैश से डैश बनता है दो तर लिखने है गुलाब के फूल की पंखुडियों से गुलकंद बनता है दौन इस प्रश्णम का भी आपको अभियास करते रहना है चलिए बढ़ते हैं आगे हमारा अगला प्रश्ण है पौधे के विभिन भागों के बारे में पौधे के विभिन भागों के नाम पहचान कर लिखें यह हमारा प्रश्ण है नीचे कुछ आप्शन्स दिये गए है नीचे एक चित्र दिया गया है पौधे का उसके विभिन्न भागों के हमें नाम खाली जगर में लिखने है सबसे पहले है एक फूल दिखाई दे रहा है उसके सामने हम लिखेंगे फूल फूल के नीचे कुछ पत्ते दिखाई दे रहे हैं इस खाली जगर पर लिखना है पत्ते इसी के नीचे जो जगह दी हुई है वहाँ पर कुछ पत्तियां लगी हुई है एक तहनी पर यहां हम तहनी लिखेंगे उपर बढ़ते हैं वापिस देखते हैं फूल के पास में ही एक छोटी सी कली दिखाई दे रही है यहां हम खाड़ी जगह में कली लिखेंगे और अंत में नीचे लाल रंग के दो फल दिखाई दे रहे हैं इस जगह पर हम फल लिखेंगे तो बच्चों एक पौधे के विभिन हिस्से हैं ये कली, फल, फूल, पत्ते और टहनी इसके द्वारा आपको इनका भी अभ्यास करना है, लिखने का भी अभ्यास करना है और पौधे के विभिन भागों के नाम भी आपको लिखने का अभ्यास करना है आगे बढ़ते हैं गुलाब और सूरज मुखी दो फूलों के नाम है जो किसी के नाम हो, उन्हे नाम वाले शब्द कहा जाता है। ऐसे ही कुछ नाम वाले शब्दों से यह तालिका पूरी करें। बचों हमारा यह प्रश्न है नाम वाले शब्दों से संबंधित हमने अपने पाट सांत में नाम वाले शब्दों का ध्यान किया है आपको याद होगा किसी भी व्यक्ति वस्तू स्थान के नाम को संग्या कहते हैं या नाम वाले शब्द कहते हैं सबसे पहले है व्यक्ति का न शीला जगह का नाम शिमला जानवर का ना म शेर और वस्तू का नाम शीषा शीषा यूनिये कांच तो बच्चों एक अक्षर से एक वर्णमाला के एक वर्ण से हमें नाम सारे लिखने हैं अगला है कक से व्यकति का का नाम कविता, जगह का नाम केरल, जानवर का नाम कुत्ता और वस्तू का नाम कागज होगा ये सब कह से शुरू होने वाले नाम वाले शब्द हैं अब हमारा अगला है अ से हमें अ से व्यक्ति का नाम लिखना है, सोचिए, जी हाँ अजय, जगा का नाम आगरा, जानवर का नाम अजगर और वस्तु का नाम अंगूठी, ये हम लिख सकते हैं, अगला है हर से, हर से व्यक्ति का नाम हमें लिखना है, बच्चों सोचिए, जी हाँ आप भी अपनी मन से लिख सकते हैं, हव से हिना, व्यक्ति का नाम, जगह का नाम हवई, विदेश में एक जगह है, जानवर का नाम हाथी, और वस्तू का नाम हल, इस प्रकार हम व्यक्ति, वस्तू, जगह और जानवर के अलग-अलग अक्षरों से नाम लिख सकते हैं, इसका भी अभ्यास कीजिए आईए बच्चों, अब हम एक महत्वपूर्ण प्रश्न करने जा रहे हैं, यह प्रश्न नया है, पहली बार मैं आपको इसका अभ्यास करा रहे हूं दिये गए गध्यांश को ध्यान से पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर एक या दो शब्दों में दीजिए बच्चों, पाठ में से मैंने एक पैरग्राफ, एक अनुच्छेद, याने कुछ लाइने चूस की हैं, इन्हें हम पहले पढ़ेंगे, फिर इसके अंदर से ही मैं आपसे प्रश्न पूछूँगी और आपको इनका उत्तर देना है माली ने एक गमले में छोटे छोटे बीज डाले और दूसरे में एक डंडी लगा दी, एक में सूरज मुखी का फूल आएगा और दूसरे में गुलाब खिलेंगे माली ने समझाया कि की रूज सुबह गमलों में दौनों गमलों में पानी डालती, वह हर रोज शाम को पौधों को प्यार से थप थपा कर कहती, जल्दी जल्दी उगो बच्चों ये लाइने, ये कुछ च्छे लाइने हैं, ये मैंने लेसन में से ही ली है चलिए बच्चों आईए, अब हम इसी अनुछेद में से कुछ प्रशनों को पूछेंगे उनका भी हम अभ्यास कर लेते हैं पहला प्रशन है माली ने गमलों में कौन-कौन से फूल लगाए थे बच्चों? उत्तर होगा सूरज मुखी और गुलाब यह दौनों पौधे लगाए थे यहाँ पर हमने एक या दो शब्दों में ही प्रशन का उत्तर दिया है चलिए बच्चों अब हम इस प्रश्ण के बाद बढ़ते हैं आगे किकी हर रोज गमलों में क्या डालती यह उत्तर भी आपको अनुच्छेद में ही ढूनने से मिल जाएगा इसी पैराग्राफ में मिलेगा किकी हर रोज गमलों में क्या डालती थी पानी डालती थी लेकिन यहाँ पर आपको पूरा उत्तर लिखना है बच्चों किकी हर रोज गमलों में पानी डालती चलिए बच्चों इसी तरीके से आप अन्या अनुच्छेदों का भी अभ्यास करिए पढ़ते रहिए आगे बढ़ते हैं तो बच्चों यह था आज का हमारा सेशन थ्री अब आज का यह अभ्यास कारे है आपका कि आप इस पूरे पार्ट को पढ़ेंगे और जितना भी हमने पढ़ाया है उस सभी का आप अभ्यास करेंगे अपने अगले पार्ट में या अगले सेशन में हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए घर पढ़ रही सुरक्षित रही पढ़ते रहेंगे धन्यवाद